दिवस पर एक संगोष्ठी आयोजित की गई। इस दौरान संगोष्ठी में हिंदी के प्रोफेसरों और आचार्यों ने अपने विचार व्यक्त किए। इंडिया न्यूज संवाददाता रवि श्रीवास्तव की ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
हर वर्ष चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है और आज हिंदी दिवस को लेकर के राणा प्रताप स्नातकोत्तर महाविद्यालय में हिंदी की दशा व दिशा पर संगोष्ठी का आयोजन किया गया है। यहाँ पर हमारे साथ राणा प्रताप स्नातकोत्तर के जो प्रोफेसर हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। मैं उनसे बात करूंगा कि हिंदी और हिंदी की दशा को लेकर के उनका क्या कहना है।
हिंदी आज पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी के साथ बढ़ने वाली भाषा बन गई है। हिंदी आज संचार की भाषा है, हिंदी रोजगार की भाषा है, हिंदी व्यापार की भाषा है, हिंदी साहित्य की भाषा है। हिंदी पूरी तरह से पूरी दुनिया में इतनी तेज़ी के साथ बढ़ रही है। आज कानून, आप अभी मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पिछले पाँच वर्षों में चौबीस हज़ार फैसले हिंदी में किए हैं। ट्विटर पर यानी एक्स पर अभी आई I T Kanpur ने एक डाटा जारी किया है, उस पर बहुत तेज़ी के साथ हिंदी शब्दों की संख्या बढ़ रही है और इन दो वर्षों में पैंतालीस प्रतिशत लोगों ने हिंदी का प्रयोग किया, हिंदी शब्दों का प्रयोग किया है। इस दृष्टि से चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो कानून व्यवस्था हो, अभी इधर चिकित्सा और इंजीनियरिंग इनके जो पाठ्यक्रम है वो भी हिंदी में उपलब्ध हो गए हैं। तो इन वर्षों में हिंदी में इतनी तेज़ी के साथ सुधार हुआ है कि हम ये कह सकते हैं हिंदी आज वैश्विक स्तर पर सबसे चर्चित भाषा है और दुनिया में की अग्रणी भाषा होने की ओर अग्रसर है।
अंग्रेजी को पंद्रह वर्षों तक राजभाषा इसलिए बनाया गया, रखा गया र, या रखे जाने की बात की गई कि ऐसा माना गया कि हिंदी इतनी समर्थ और सक्षम नहीं है कि वह राजकाज की भाषा के रूप में, साहित्य की भाषा के रूप में बहुत समृद्ध थी, लेकिन राजकाज की भाषा के रूप में, प्रशासन की भाषा के रूप में, न्यायालय की भाषा के रूप में उतनी समर्थ भाषा नहीं मानी जा रही थी, इसलिए पंद्रह वर्षों तक। और ये कहा गया कि हिंदी के लिए प्रयास किया जाए कि वह इन सब चीज़ों की भाषा बने। लेकिन आप मुझे बताइए, समाज विज्ञान के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में और तमाम क्षेत्रों में हिंदी के लोगों ने कितना काम किया है कि ज्ञान की उन सामग्रियों को हिंदी के पाठकों तक उपलब्ध कराएं। ज़रूरत इस बात की है कि दुनिया की विविध भाषाओं में जो ज्ञान की सामग्रियां हैं उन सबको हम हिंदी के पाठकों को उपलब्ध कराएं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती है। हम हिंदी के लिए खूब बोलें और हमारे बच्चे आज भी अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों में पढ़ रहे हैं।
ठीक बात है, आपका कहना सही है। देखिए, मैं जिस तरह से अभी आपका कहना रहा, जो यहाँ के प्रोफेसर्स हैं उनका ये कहना है कि हम लाख हिंदी पर अपनी बातों को कहते रहे और अपने बच्चों को अंग्रेजी के लिए प्रोत्साहित करें। तो ये एक बड़ी चिंता का विषय है। हालांकि जिस तरह से हिंदी को लेकर के आज चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो जुडिशरी हो, जहां पर आज जो फैसले आ रहे हैं वो भी आज हिंदी में आ रहे हैं और हिंदी का कहीं ना कहीं से निश्चित रूप से लोगों में हिंदी के प्रति जो शौक है वो बढ़ा है। और आपको बता दें कि हिंदी एक ऐसी भाषा है जो पूरे विश्व में तीसरे स्तर पर जो ख्याति प्राप्त है। और दूसरा, चाहे वो मुंशी प्रेमचंद रहे हों, चाहे वो महादेवी वर्मा रही हो, चाहे रविन्द्रनाथ रविन्द्रनाथ टैगोर रहे हों, ये जैसे कवि और जो साहित्यकार हैं, इन्होंने हिंदी को खासी ख्याति प्रदान की है। सुल्तानपुर से कैमरा पर्सन रजा के साथ रवि श्रीवास्तव, इंडिया न्यूज़।
आज हिंदी दिवस है। हिंदी दिवस प्रत्येक साल चौदह सितंबर को मनाया जाता है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ही संविधान सभा ने यह निर्णय लिया था कि हिंदी केंद्र सरकार की आधिकारिक भाषा होगी, इसीलिए हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया। इंडिया न्यूज संवाददाता सत्यम वाजपेयी की ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
कवि ने क्या खूब कहा है कि निज भाषा उन्नत है सब उन्नत के मूल, और बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे न हिय के सूल। यानी अगर अपनी आप भाषा नहीं जानते हैं तो कहीं देश विदेश में अपनी पीड़ा को किसी को ना बता सकते हैं, ना अपने कष्ट को किसी को बयां नहीं कर सकते हैं। हम आपको आज ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आज राष्ट्रीय हिंदी दिवस है। हिंदी दिवस के बारे में बताएं तो ये पंद्रह सितंबर को मनाया जाता है और ये जो निर्णय लिया गया था उन्नीस सौ उनचास यानी आज़ादी के दो साल बाद ये हिंदी दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था और उन्नीस सौ तिरपन से लगातार चौदह सितंबर को ये मनाया जा रहा है। तो मैं इस वक्त मेरी मौजूदगी है उन्नाव के एक सरोसी स्थित विद्यालय में, जहां पर ये छात्र छात्राएं हैं। हिंदी इनका प्रिय विषय है। सीधे तौर पर इनसे जानेंगे कि क्या जानते हैं हिंदी के बारे में और कौन सा इनका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट है। तो बच्चों से बात करेंगे सीधे। क्या नाम है बेटा आपका? आगे आ जाओ।
मेरा नाम अभिषेक शर्मा है।
अभिषेक जी, किस क्लास में हैं आप?
मैं इलेवेंथ में।
इलेवेंथ में। कौन सा सब्जेक्ट आपका सबसे फेवरेट है?
मेरा सबसे सब फेवरेट सब्जेक्ट मतलब हिंदी है।
हिंदी। हिंदी कैसा लगता है पढ़ने में?
हिंदी बहुत अच्छा लगता है। मेरे जो सर पढ़ाते हैं वो बहुत ही अच्छा लगता है पढ़ने में।
हाँ, बहुत अच्छी बात है। तो क्या आ, हिंदी का कोई ऐसी चीज़ बता पाएंगे? रस वगैरह आपने पढ़े हैं?
हाँ, रस पढ़े हमने।
रस पढ़े हैं, तो रस के बारे में क्या जानते हैं?
हाँ। अरे मतलब कि जैसे कि बिना रस के वो मानव मानव नहीं रहता है, वो पशु के समान होता है मतलब।
बहुत अच्छी बात, बिल्कुल सही बात है। बिन का बिना जो रस है वो हिंदी की जो आधारशिला है। हिंदी बताते हैं रस की जो हिंदी है वो रस के बारे में बताया गया कि रस के बिना इंसान जो है वो इंसान नहीं है, पशु के समान होता है, ऐसा बच्चे ने बताया है। कुछ छात्राएं मेरे साथ हैं, उनसे बात कर लेंगे। बेटा क्या नाम है?
सर अंशिका से।
अंशिका जी, कौन सा सब्जेक्ट आपका सबसे फेवरेट है?
सर हिंदी।
कैसा लगता है हिंदी पढ़ने में?
बहुत अच्छा।
हिंदी के बारे में क्या जानती हैं? रही आपका आज हिंदी दिवस है, क्यों मनाया जाता है?
सर क्योंकि बहुत सारी भाषा मतलब बहुत सारे देशों में हिंदी भाषा बोली जाती है, इसलिए तो हिंदी दिवस मतलब कि वहाँ पे तय किया गया था संसद में कि अब सब मतलब ज़्यादातर देशों में हिंदी बोली जाती है, इसलिए हिंदी भाषा हमारी राष्ट्रभाषा बना दी गई।
हाँ। हम्म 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 बना दी गई है,
हाँ, चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को।
तिरपन में बनाई गई थी।
हाँ।
अच्छा, कोई ऐसा दोहा या ऐसी चीज़ बता सकती है हिंदी में जो आपको सबसे अच्छा लगता हो पढ़ने में?
सर वो पम Yes sir.
रस पढ़ने में अच्छा लगता है? कौन कौन सा रस जानती हैं?
सर ऐसे कि क श्रृंगार रस होता है, उसका स्थायी भाव रति होता है।
श्रृंगार रस होता है। हम्म और
जैसे संयोग श्रृंगार रस में होता है कि मिलने की, मतलब नायक और नायिका के मिलने का वर्णन।
हम्म हम्म अच्छे से आपने इसका मतलब हिंदी पढ़ा है, हिंदी काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट इनका है। कितने रस होते हैं?
नौ।
नौ रस होते हैं।
यस।
मुझे तो बताया था ग्यारह होते हैं।
नौ होते हैं।
नौ होते हैं, अच्छा अच्छा, नौ होते हैं। सबसे अच्छा रस कौन सा लगता है पढ़ने में?
हाँ सर।
हास्य रस, माने उसमें हंसी आ जाती है इसलिए हास्य रस। कोई ऐसा दोहा, क्या नाम है आपका?
रुचि गुप्ता।
रुचि गुप्ता। कोई ऐसा दोहा है जो आपको सबसे, कौन सा?
हाँ, अच्छा लगता है।
उधर देखिए,
केकई का अनुताप में है वो।
के कई का अनुवाद उसमें काव्य में आपके होगा।
काव्य में सुमित्रा नंदन पंत ने लिखा है।
काव्य, हाँ, क्या पढ़ा है आपने?
तदनंतर बैठी सभा उटज के आगे,
नीले तले दीप बहु जाए।
नीले वितान के बहुत जागे दीप।
हाँ, इसका मतलब क्या हुआ? कौन सी सभा हो रही थी?
वहाँ पर वो जो वहाँ राम जी वहाँ चले गए थे वन, तो वहीं पर उनका बताया गया उनकी माता से वहाँ मिलने।
वन। हाँ, बहुत अच्छे से बच्चों ने पढ़ा। तो ये हिंदी के छात्र हैं, हिंदी काफ़ी अच्छे से पढ़ा है। मेरे साथ एक और छात्र हैं, उनसे सीधे बात कर लेते हैं। क्या नाम है?
मुस्कान सैनी।
हिंदी दिवस है आज, कुछ बोलना चाहेंगे हिंदी के बारे में?
सर मुझे हिंदी मतलब मेरा फ़ेवरेट सब्जेक्ट है, वो हमें बहुत अच्छी लगती है और जो मेरे सर हैं वो पढ़ाते हैं, वो बहुत ज़्यादा समझ में भी आ जाता है और ये हिंदी बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है।
हम्म हम्म आगे आ जाओ। हम्म इंटरेस्टिंग है।
Yes sir.
तो क्या लगता है अगर हिंदी आप नहीं जानेंगी तो कैसा लगेगा आपको?
हिंदी हमारी मातृभाषा है, इसको जानना चाहिए हर मतलब भारतीयों को।
हाँ हाँ, सबको जाना चाहिए। हाँ, अच्छा, हिंदी का प्रयोग घरों में भी करना चाहिए।
हाँ, हिंदी आनी चाहिए। हाँ, हिंदी का प्रयोग घर में भी करना चाहिए और ये मतलब मेन भाषा है कि
हाँ, कुछ बताएंगे हिंदी में, कोई श्लोक वगैरह, कोई दोहा वगैरह बताएंगे? अभी नहीं दिमाग में आ रहा। क्या नाम है?
नहीं।
मेरा नाम अरुण राजपूत नाम है।
हिंदी अच्छी लगती है?
यह सब बहुत अच्छी है।
हाँ,
इस ये हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसकी वजह से हम बाहर में अपना नाम भी रोशन करते हैं, बाहर देशों में, विदेशों में।
अच्छा। अपना जो उन्नाव है, यहाँ लगता है क्या हिंदी के कुछ कवि हुए हैं, जानते हैं?
Yes sir. Yes sir, जैसे कि तुलसीदास जी हैं।
कौन कौन? तुलसीदास जी नहीं थे,
कहाँ हाँ, सूर्यकांत निराला त्रिपाठी जी हैं,
सूर्यकांत।
प्रताप नारायण मिश्र।
प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, ये अपने उन्नाव के रहने वाले हैं।
जी जी। तो एक बात आपको और हम बता दें कि जो उन्नाव है कलम और तलवार की धरती मानी गई है। यहाँ का जो बैसवारा है, यहाँ से कई कवियों ने, कई मनीषियों ने यहाँ पे जन्म लिया है। चंद्रशेखर आज़ाद भी यहीं के हैं। लेकिन जो ख़ास बात है, जिनको हम पढ़ते हैं हाई स्कूल और इंटर की किताबों में, वहाँ वहाँ ये जो पंडित प्रताप नारायण मिश्रा हैं यहीं बैसवारे के हैं, नंद दुलारे वाजपेयी यहीं बैसवारे के हैं, पंडित प्रताप नारायण मिश्रा जो गद्य के हैं वो भी यहीं उन्नाव के हैं। तो हिंदी दिवस के लिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए उन्नाव से इंडिया न्यूज़।